नमस्कार भक्ति बोध न्यूज चैनल में आपका स्वागत हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको एक हिंदी स्टोरी बताने वाले हैं। राजा का पार्खी नोकर जो बहुती इंट्रेस्टिंग और रोचक स्टोरी हैं। इससे पहले वीडियो के नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब बटन पर कलिक कर बगल में बैल आइकन जुरूर दबाईएगा जिसे इस चैनल पर आने वाले सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको बिलकुल फरी मिलते रहेगी। एक राजा के दरबार में एक इनसान नोकरी मागने के लिए आया। तो राजा ने उससे पूछा कि आपके अंदर खाशित क्या है। तब उसने बताया कि मैं इनसान और जानवरों को शकल देखकर उसके बारे में उसके विवहार के बारे में सब कुछ बता देता हूं। तब राजा ने उसे अपने अस्तबल का इंचार्ज बना दिया। और कुछ समय बाद अपने खास किसम के घोड़े को उसके सामने लाकर पूछा कि बताएं यह नसली है या नहीं। तब उसने बताया कि हे राजन यह गोड़ा अच्छा है पर नसली नहीं है। तब उसने बताया क्यों नहीं है तो उसने राजा ने घोड़े बेचने वाले को जंगल से बुलाया। तो उसने बताया कि हे राजन यह गोड़ा बच्छपन में इसकी मा मर गई थी। तब इससे गाए का दूद बिलाकर और गाए के साथ ही पाला गया था। तब राजा हैरान रह गया। और अपने पार्खी नोकर से पूछा कि तुम्हें कैसे पहचान हुई इसके बारे में। तो उसने बताया कि हे राजन घोड़ा घास जो असली नसल का घोड़ा होता है वे घास मुहे में लेकर उपर की तरफ मुहे करके खाता है। लेकिन यह गोड़ा गायों की तरह ही मुहे नीचा करके घास खाता है। तब मैंने इसके बारे में जान लिया था। तब राजा बहुत खुश हुआ और उसे भेड़ बकरिया और फल सबजिया और अन्य दान में दिया। और उसे उसके बाद अपनी राणी के महल में तेनाती दे दी गए। और कुछ समय बाद उसे अपनी राणी के बारे में पूछा। तो उसने बताया कि हिराजन राणी के बेभार तो राणी जैसे हैं पर यह पेदाशी नहीं है। तो राजा को हैरानी हुई और उसने अपनी सासुमा को बुलाया। तब उसकी सासुमा ने बताया कि हिराजन हमें माफ कर दीजिया। जब आपके पिता जी इसका रिष्टा लेने के लिए हमारे पास आई थे तो बच्पन से ही सगाई पक्की कर दी गई थी और उसके 6 साल बाद हमारी बेटी मर गई थी तो हमने राजगराने से रिष्टा जोड़ना चाहते थे इसलिए हमारे रिष्टेदारों से हमने बेटी को गोद ले लिया था तब तब राजा ने अपने पार्खी नोकर से पूछा कि आपको कैसे पता चला तब उसने बताया कि रानी का व्यवहार नोकरों के साथ गवारपन वाला था बिलकुल भी अच्छा नहीं था जो राजसी लोग होते हैं उनका व्यवहार बिलकुल अलग होता है उसके बाद उस पार्खी को राजा ने अपने राज़ दरबार में नोकर रख लिया और कुछ समय बाद अपने बारे में जानना चाहा तो उस पार्खी ने बता कि है राजन मुझे जान की माफी बखशो तो मैं आपके बारे में बता सकता हूँ तब राजा ने कहा आपको जान की माफी है आप मेरे बारे में बताईए तो उसने कहा है राजन आप में ने तो राजा वाले गुन है और नहीं आप पेदाईशी राजा है। राजा को इस बात से बहुत गुस्सा आया वह जान की माफी दे चुका था इसलिए अपने गुसे को दबाए रखा और अपनी माता के पास पहुँच गया तब उसकी माता ने बताया कि है बेटा हमारा बेटा बच्पन में ही मर गया था तब हमें तब हमने तुम्हें एक चरवाहे से गोद लिया था तब राजा वापस आकर उसे पुछा कि तुम्हें कैसे पता चला तब उसने बताया कि मैंने आपके विवहार से जान लिया था जब आप मुझे दान में देते तो भेट बकरियां और फल सागसबजियां और अन्यसामगरी ही देते थे ये राजाओं वाले गुन नहीं है पतायत और विवहार से होती है आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेट कर जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भोले धन्यवाद